छठे चरण का मतदान शुरू हो गया है। इस वक्त हम Maharajganj सुरक्षित सीट पे मौजूद हैं, जहां आप देख सकते हैं ये पोलिंग बूथ नंबर 179 है और धीरे-धीरे जो मतदाता हैं वो पोलिंग बूथों पर पहुंच रहे हैं। कुछ लोग मतदान डाल करके बाहर निकले हैं, हम उनसे बात करेंगे। आपने वोट डाला या अभी डालने जा रहे हैं?
डालने जा रहे सर।
किन मुद्दों को ध्यान में रखकर आज मतदान करेंगे आप?
जी।
कौन से मुद्दे होंगे जिन्हें ध्यान में रखकर आप मतदान करेंगे?
मालूम नहीं सर।
वोट डालेंगे लेकिन मालूम नहीं है कि कौन सा मुद्दा हो जिस पे मतदान करें। तो आप देख सकते हैं कि उनके हाथ में ये पर्ची है, अपना आधार कार्ड लिए हुए हैं, मतदान करने के लिए आए हैं, लेकिन अभी मुद्दों को लेकर के कंफ्यूज हैं।
मोदी जी।
हम आपको तस्वीरों के माध्यम से दिखाने की कोशिश करेंगे कि किस तरह की यहाँ पर तैयारी की गई है, क्योंकि लोकतंत्र का ये महापर्व है और इस पर्व को बड़ी खूबसूरती से मनाया जा रहा है। आप देख सकते हैं सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। जगह-जगह पर पुलिस और पीएसी के जवानों के साथ-साथ अर्धसैनिक बलों को लगाया गया है ताकि मतदान शांतिपूर्ण ढंग से हो सके। आप देख सकते हैं ये Maharajganj का प्राथमिक विद्यालय है, जहां पर लगभग 10 पोलिंग बूथ बनाए गए हैं और हर पोलिंग बूथ को बड़ी खूबसूरती से सजाया गया है। धीरे-धीरे जो मतदाता हैं वो पोलिंग बूथों पर पहुंच रहे हैं, क्योंकि मतदान शुरू हो गया है। आज 10 जिलों की 57 सीटों पर मतदान होना है, लेकिन किन मुद्दों को ध्यान में रख करके मतदाता आज मतदान करेंगे, Maharajganj में कौन से ऐसे मुद्दे हैं जो इस बार चुनावी मुद्दे बनकर के बाहर आए हैं, जो यहाँ पर मतदाता मौजूद हैं, हम उनसे बात करेंगे। मैडम आप बताइए, कौन से ऐसे मुद्दे हैं जिन्हें ध्यान में रखकर आज आप मतदान करेंगी?
हम हम लोगों की सुरक्षा,
हम लोग की सुरक्षा, उन्हीं को वोट देंगे।
आप बताएं अंकल जी, किन मुद्दों को ध्यान में रखकर मतदान करने आए हैं?
बेरोजगारी और बहन बहन बेटियों का सुरक्षा, कानून व्यवस्था बेहतर हो, हम लोगों को सुरक्षा की गारंटी दी जाए।
आप बताइए भाई साहब, कौन से ऐसे मुद्दे हैं जिन्हें ध्यान में रखकर आप मतदान करेंगे?
सरकार बढ़िया रहना चाहिए, अब Maharajganj में तरक्की भी हो बढ़िया से।
तो आप देख सकते हैं महिलाओं की सुरक्षा, रोजगार और खास तौर से विकास, इन मुद्दों को ध्यान में रखकर लोग मतदान करने आए हैं। आप देख सकते हैं धीरे-धीरे पोलिंग बूथों पर लोग पहुंचना शुरू हो गए हैं, क्योंकि मतदान शुरू हो गया है।
सात बज चुके हैं और लगातार जो प्रशासनिक अधिकारी हैं वो भी सुरक्षा व्यवस्था का जायजा लेते हुए नजर आ रहे हैं। ठीक सामने हमारे बूथ है, कुछ मतदाता मौजूद, हम उनसे बात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि आखिरकार इस बार Maharajganj में कौन से मुद्दे हैं जो चुनावी मुद्दे बनकर निकले हैं और खास तौर से अगर महिलाओं की बात की जाए तो महिलाओं की नज़र में कौन से ऐसे मुद्दे हैं जो इस बार चुनावी मुद्दे बने। बहन जी, ये बताइए कि इस बार कौन से मुद्दे हैं जिन पर आप मतदान करने आई हैं?
जो महिलाएँ घर में रहती हैं उनके लिए भी विशेष सरकार को कुछ ऐसा करना चाहिए। घर में पढ़ी लिखी ऐसी बहुत सी महिलाएँ हैं जो नहीं निकल पा रही हैं बाहर।
तो यानी महिलाओं के रोजगार के लिए भी सरकार सोचे।
सोचे, विशेष तौर पे सोचे।
तो आप भी
हमने टेट और बीएड किया हुआ है। टेट के बाद वो सुपर टेट अभी तक दो साल हो गए हुए ही नहीं है। ये तो हम हम महिलाओं के लिए बहुत ज़रूरी है।
भाई साहब, आपसे भी जानना चाहेंगे, आप भी वोट डालने आए हैं तो कौन से ऐसे मुद्दे हैं जिन्हें ध्यान में रखकर आप मतदान करेंगे?
देखिए, सबसे अधिक मुद्दा तो यही है कि भाई सामाजिक सुरक्षा, हम कर्मचारी हैं तो कर्मचारियों के संबंधित जो भी मुद्दे हैं सरकार को उस पर भी ध्यान देना चाहिए। उन्हीं सब चीज़ों को देख करके वोट करने।
बिल्कुल, आप बताएं भाई साहब, आप भी वोट डालने आए हैं, कौन से ऐसे मुद्दे हैं जिन्हें ध्यान में रखकर मतदान करेंगे?
मुद्दा वही है, विकास और रोज़गार, बाकी सरकार सब कर ही रही है।
तो यानी आपने देखा, ये जागरूक मतदाता हैं जिनका कहना है विकास और रोजगार एक बड़ा मुद्दा है Maharajganj में, और इन्हीं मुद्दों को ध्यान में रखकर मतदाता मतदान कर रहे हैं। Maharajganj से वीडियो जर्नलिस्ट धीर सिंह के साथ बलराम पांडे, ABP Ganga.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।